तो वही ओवराल यही है कि विराट कुली ने इस बार आप कह सकते हैं खुलकर बात करिये बाबाराजम पर सवाल भी यह पूछा गया आप कह सकते हैं कि स्टार स्पोर्ट्स ब्राडकास्टर जो होंगे यह शगप के आप कह सकते हैं कि उनसे इंटरेक्शन में विराट कोली ने बाबा राजम के लिए कुछ ऐसे प्रेजिस दे हैं जिने आज बाबा राजम वो रिलाइस करेंगे कि हाँ जब मेरे आइडल्स जब आपके आइडल आपकी तारीफ करें जिनको आप बहुत ज़ादा एडमायर करत हैं तो असली सकसेस आपकी लाइफ में वो ही होती है तो विराट कोली ने बाबा राजम के लिए क्या काया है वो भी आपके सामने चलाएंगे और जरूर बात करेंगे कि भाई इसलिए विराट कोली के दुनिया इतनी रिस्पेक्ट करती है नोट अलिए इस ग्रेट क्रिके में जो इंटर्व्यू जो इनका एक चंक बहुत जादा वाइरल हो रहा है उसमें विराट कोली ने हिंट भी दिये कि बाबा राजम उनकी कितनी रिगार्ड करते हैं कितनी रिस्पेक्ट करते हैं तो वो ही है कि आपके सामने स्टेटमेंट चलाएंगे और ये है वो आप बाबर की तारीफ मत करो यार अकाज भाई आप बाबर की तारीफ मत करो आप उसके बारे में ही क्यों बोल रहे हैं भाई there is a reason अगर कोई खिलाडी अच्छा करना होता है तो आपको उसकी तारीफ करनी होती है तो भाई वो ही है कि you have to be neutral जब आप report करें लेकिन आज the king himself Virat Kohli who is मतब जिसे कहते है real king होई है जब Virat Kohli किसे को कहे he is probably the top better in the world तो आप समझ जाए भाई कि यहाँ पर क्यों चर्चा इतनी होती है और क्यों इतनी बातचीत होती है यह जी statement the first interaction I had with him बाबाराजम को बात करते हैं जब उनसे बात कर रहे होते हैं जतिन सप्रो तो उनसे बात करते हैं वहाँ पर बोलते हैं Virat Kohli the first interaction I had with him बाबाराजम के बारे में वो बोल रहे है was during the 2019 ODI World Cup जब इंडे ने Pakistan को हराया था Manchester तो वो ही है फिर उसके बाब आपने देखा कि बाई ODI World Cup after the game in the Manchester I have known Imaad Vaseem since the Under 19 World Cup Imaad Vaseem के अच्छे relations Virat Kohli से Under 19 समय से जानते होने तो उनको बोलते हैं कि भाई I have known Imaad Vaseem since the Under 19 World Cup and he said Bhabar wanted to have a chat जब आप यार बड़े excited होते हो कि आप आप अपने star से एसरस को देखते हो Virat Kohli से वो मिलते हैं तो आपको बहुत जादा सीखने को मिलता है तो बापाराजम ने मिरी माद Vaseem से कहा कि भाई आप मुझे विराट Kohli से इंट्रडूस करवा दीजे मुझे मिलवा दीजे तो भाई वहाँ पर Virat Kohli बोलते हैं we sat down and spoke about the game I saw a lot of regard and respect from him from day one क्योंकि विराट Kohli ने कहा कि भाई वो पहले दिन से मेरी बहुत जादा इज़त करते थे मैं उनकी बातों में वो सोच सकता था उन्होंने मेरे को जिस तरीके से उन्होंने ट्रीट करा होगा आप वहते हैं और श्ट्रक हो जाते हैं आज मैं अपने स्टार से मिला हूँ आज मैं विराट Kohli से मिला हूँ जिसको देखकर भाई मैं इतना इंस्पार होता हूँ कि मैं बैटिंग और जादा करने का मन करता है मैं और भेतर हूँ मैं इनके जैसा एक दिन बनूँ तो वो विराट Kohli ने कहा कि मैंने जब उनसे पहले इंट्रेक्शन करी भाई मुझे उससे इंदाजा होगे कि इस बंदे को ये बंदा मेरी बहुत रिस्पेक्ट करता है बाबा राजम विराट Kohli की बहुत जादा रिस्पेक्ट करता है तो वो ये ओवराल जो लेकर उन्होंने बात करी भी कि भाई हाँ विराट Kohli ने यही बोला फिर कि भाई रिकार्डनेस ओफ दे फैक्ट ही इस प्रोबेबली दे टॉप बैट्समें इन दे वर्ल्ड अक्रॉस फॉर्मैट्स ये खुद विराट Kohli ने बोला है जो इस जनरेशन के सबसे बड़े बले बास है और फॉर्मैट्स के बट नाओ उन्होंने का है राइड नाओ एज अफ नाओ एक्रॉस फॉर्मैट्स ऐसे भी ने का है ओल्ड ये में साट की एवरिज है टी 20 में अच्छा करता है टेस्ट में घर में इतने जादा रंस है विराट Kohli जब बेस्ट आपकी तारीफ करें तो समझे ये भाई आप बहुत अच्छी रहा पर हैं और आप बहुत अच्छा कुछ लाइफ में कर रहे हैं वापर विराट Kohli ने की जम के बाबर आजम की तारीफ स्टार स्पोर्ट पे अपने दिये के इंटर्विव में विराट Kohli ने बाबर आजम को वर्ल्ड का नमबर वन बेस्ट में करा दिया अब इससे इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि विराट Kohli तो खुद भाबर आजम के बहुत बड़े फैन हैं तारीफ वो जो दुश्मन भी किये बीना न रह सके अगर आपको हमारी वीडियो बसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीचे और चैनल को सब्सक्राइब कीचे थैंक यू